नमस्कार, आप सभी को हिंदी विभाग की ओर से आपका स्वागत है। नॉन डिटेल में पहला वाला पार्ट है sookhi डाली, दूसरा दृश्य में यहाँ पर जैसे परेश, बेला और सारा परिवार के आधार पर बेला के लिए जो कोई पसंद नहीं करता करके यहाँ पर परेश दादाजी के पास आकर है और अपना घर गृहस्थी अलग करना चाहता है। घर गृहस्थी का अर्थ है घर, यानी वो अपने आप को अपनी पत्नी के साथ सेपरेट रहना चाहता है, यानी इंडिविजुअल फैमिली की तरह, न्यूक्लियर फैमिली की तरह। अब आगे वाला भाग, दादा सिर्फ हुक्का, यानी दादा सिर्फ हुक्का गुड़गुड़ाते हैं। दादा, वे समझती है कि वह छोटी बहू है, इसीलिए सब उसकी आलोचना करना, उसे आदेश देना अपना कर्तव्य समझते हैं। दादा सिर्फ हुक्का गुड़गुड़ाते हैं। परेश, और वह अपनी अलग गृहस्थी बसाना चाहती है जहाँ उसे कोई रोकने वाला ना हो, जहाँ वह स्वच्छ पूर्वक अपना जीवन बिता सके। वह चाहती है कि यदि बाग वाला मकान उसे मिल जाए तो वह सुख और शांति से रहे। मैं तो सदैव यह बना ना रहूँगा, यानी बनाना रहूँगा, कुछ ही दिनों की बात है, मेरा तब्दीली हो जाएगी। उतने दिन को यदि आप बाग वाला मकान का प्रबंध कर दें, उसके सारी उद्विग्नता, अनस्थिरता और तिलमिलाहट में उसकी यह इच्छा काम करती है। अब मैं उसे कैसे समझूं, अब मैं उसे कैसे समझाऊं। यहाँ पर उद्विग्नता का अर्थ है अशांत रहना, चिंतित रहना। अनमस्ता का अर्थ है फिजिकली यानी मेंटली फिट ना होना। और तिलमिलाहट का अर्थ है जो मन में जिस तरह से दुख होता है, दर्द होता है, जलन होती है, जिस तरह से आग लगी होती है, तो इसको वो कहते हैं। यहाँ पर जिस तरह से यानी परेश अपने दादाजी से कह रहा है कि वो अपने अलग घर रहना चाहती है, उसे कोई रोकने वाला ना हो, कोई टोकने वाला ना हो, यानी हर एक चीज़ पर जिस तरह से कोई आदेश यानी ऑर्डर करने वाला ना हो, वो इंडिपेंडेंट और प्राइवेसी में रहना चाहते हैं। तो उस समय वो परेश कहता है कि आप जो बाग वाला जो मकान है वो वाला हमें दे दीजिए, कुछ समय तक हम लोग रहेंगे, बाद में कहीं और हम लोग शिफ्ट हो जाएंगे। तब्दीली हो जाएगी का अर्थ है कहीं और जब उन्हें ट्रांसफ़र हो जाएगा उस समय हम ही कहीं और चले जाएंगे। तब तक क्योंकि बेला के मन में ना संतोष है, चिंतित रहती है और मानसिक अनुसार, तो आप हमें वहाँ का मकान दीजिए। कुछ क्षण चुप चुप चुपचाप हुक्का गुड़गुड़ाते हैं, फिर हूँ करके कह देते हैं, खांसते हैं, ये तो इस झंझट से छुटकारा दादाजी कह रहे हैं खांसते हुए, इस झंझट से छुटकारा पाने का सरल उपाय यही है कि तुम्हें बाग वाला मकान दे दिया जाएगा, वह पड़ा भी बेकार है और अभी मैं उससे से किसी तरह का काम लेने का भी इरादा नहीं रखता। पर तुम जानते हो बेटा, मेरा जीते जी यह असंभव है। फिर हुक्का गुड़गुड़ाते हैं, मैं जब अपना परिवार का ध्यान करता हूँ तो मेरे सामने वाट का महान पेड़ घूम जाता है, खांस कर शाखाओं, पत्तों, फलों, फूलों से भरा पूरा। हुक्के का एक दो कश लगाते हैं और फिर मेरी आंखों में के सामने इस महान वृक्ष की डालियाँ टूटने लगती हैं और वह केवल टूट रहा जाता है। स्वर धीमा, जैसे अपने आप से कह रहे हैं, और मैं सिहर उठता हूँ। ना बेटा, मैं अपने जीते जी यह सब ना होने दूंगा। तुम चिंता ना करो, मैं सबको समझा दूंगा। घर में किसी को तुम्हारी पत्नी का तिरस्कार करने का साहस न होगा। कोई उसका समय नष्ट न करेगा। ईश्वर की अपार कृपा से हमारे घर सुशिक्षित संस्कृत बहू आई है।
तो क्या हम अपनी मूर्खता से उसे परेशान कर देंगे? तुम जाओ बेटा, किसी प्रकार की चिंता ना करो ना करो, मन में स्थान ना दो, मैं कोई ना कोई उपाय ढूंढ निकालूँगा। तुम विश्वास रखो, वह अपने आप को यानी परायों से घेरे अनुभव ना करेगी, उसे वही आधार सत्कार मिलेगा जो उसे अपने घर में प्राप्त था। परेश, जैसे आप उचित समझें। दादा, और देखो तुम स्वयं भी इस बात का ध्यान रखना, तुम्हारी किसी बात से उसका मन ना दुखे, कोई भी ऐसी बात ना करो जिसे वह अपना अपमान समझे। परेश चलने को होता है। दादा, और तुम उसे साथ ले जाकर नगर से सब चीज़ें खरीद लाओ, शेष की चिंता तुम ना करो, मैं कोई ना कोई रास्ता अवश्य निकालूँगा। अब यहाँ पर जैसे परेश कहता है तो दादाजी कहते हैं कि मेरे सामने एक वाट का पेड़ की तरह है, जिस तरह से उसमें फल फूल डालियाँ पत्तियाँ ये सारे हैं, अगर उसमें डालियाँ टूटती जाएगी तो ना फल लगेगा ना फूल लगेगा और ना उसमें पत्तियाँ रहेगी, क्योंकि परिवार जो है एक वाट पेड़ की तरह है। अगर तुम अलग हो जाओगे तो जिस तरह से कोई ना कोई बात सारे लोगों में होगी और फिर जिस तरह से अब तक उन्होंने अपने संसार को, घर परिवार को संजोए यानी जोड़ कर रखा था, जिसे एक फूलों की माला को चाहे उसमें पत्तियाँ डालो, रंग बिरंग फूलें डालो, जिस तरह से एक माला बनकर उसे जो गले में जितनी सुंदर लगती है, उसी तरह परिवार भी उसी तरह एक दूसरे में सहायता करना, विश्वास और जिस तरह से एक दूसरे की यानी मान सम्मान देना, ये सभी के लिए महान है करके यहाँ पर दादाजी परेश को समझाते हैं कि आप चिंता मत करो, कोई ना कोई उपाय मैं काढ़ूँगा और आप अपनी पत्नी को लेकर बाज़ार यानी नगर का अर्थ है मार्केट जाकर उसे जो चाहे वो दिला दो, पर आप मेरी चिंता मत करो, पर उसकी चिंता करो जो बाहर से आई हुई लड़की, वह अब तुम्हारा तुम्हारी पत्नी है और इस परिवार का हिस्सा है। परेश, जैसा आपकी इच्छा।
चला जाता है। दादा फिर हुक्का गुड़गुड़ाने लगते हैं। हुक्के के कश लंबे हैं जो इस बात के साक्षी है कि दादा हुक्का पीने के साथ साथ सोचा भी रहे, सोच भी रहे हैं। दादा जैसे अचानक उन्हें कुछ सूझ गया हो। रजवा रजवा फिर हुक्का गुड़गुड़ाते हैं। रजवा नहीं आती, फिर आ, आवाज़ देते हैं, रजवा रजवा दूर, रजवा दूर से जी आई। अभागी हुई सी प्रवेश करती है। दादा, छोटी बहू के अतिरिक्त सबको यह भेज दो, कहो कि सब काम छोड़कर मेरे पास आए। रजवा जाने ने लगती है और सुनो, कोई ना रहे, सबसे कहना कुछ क्षण के लिए अवश्य यहाँ आ जाए। रजवा जी, मैं अभी जाकर सबसे कह देती हूँ। चली जाती है। दादा फिर हुक्का गुड़गुड़ाने लगते हैं। नल से किसी की कपड़े धोने की आवाज़ आने लगती है। दादा और भी लंबे लंबे कश लगाते हैं। धीरे धीरे कुटुंब के प्राणी आने लगते हैं। बालक और युवक तख्त और चारपाई पर बैठते हैं और स्त्री बरामदे में फर्श पर रजवा उनके बैठने के लिए मोड़े और चटाई लाकर बिछा देती है। अब यहाँ पर दादाजी कश लगाते हुए वो सोचते रहते हैं, अब ये घर परिवार को टूटने से कैसे बचाना है। तो उस समय वो एक मीटिंग करते हैं, जिस तरह से अपने घर परिवार में जो नौकरानी यानी मिश्रानी का नाम जो रजवा है उसे कहते हैं, जिसको भी बुलाना है सभी के घर परिवार वालों को सभी को बुलाना, छोटी बहू को बेला को कुछ मत पता बताना, क्योंकि यहाँ पर सारे बिना किसी को सुने आप बुला बुला कर लाकर यहाँ पर बिठा देना। तो उस समय रजवा सभी को बुलाकर बिठा देती है और उस समय दादाजी मीटिंग प्रारंभ यानी वार्तालाप करने लगते हैं, यानी घर परिवार को टूटने से कैसे बचाना है। और वैसे ही स्नान घर से कपड़े धोने की आवाज़ आती है। तो उस समय दादाजी देखते हैं कि यहाँ पर रजवा चटाई, चारपाई और फिर मोड़ा मोड़ा यानी जिसे बोरिया कहते हैं, उस तरह के चीज़ों को बैठने वाला आसन भी कहते हैं। तो डालकर सभी लोग बैठ जाते हैं। यहाँ तक आपके लिए समाप्त करते हैं। धन्यवाद। सभी को ध्यान रखें, परीक्षा में हर एक सफल होना सबसे महान है।